केंद सरकार One Nation One Election के लिए आगे बढ़ चुकी है कैबिनेट ने पास कर दिया है बिल ड्राफ्ट किया जा रहा है अब पार्लियामेंट में आएगा पार्लियामेंट के दोलों सदलों पिसमे चर्चा होगी और बाद में इसको विधान सभाओं को भेजा जाएगा ज़रूरी है और भारत में 50% विधान सभा यानि कुल 15 विधान सभाओं को भी One Nation One Election का समर्थन करना होगा तब जाके One Nation One Election हो पाएगा लेकिन बहुत ज़रूरी है गुलामी के पहले भी भारत में One Nation One Election होता था और आजादी के बाद भी भारत में One Nation One Election हुआ जो सुरू के चार चुना हुए, 1951 में जो चुना हुआ, 1957 में जो चुना हुआ, 1962 में जो चुना हुआ, 1967 में जो चुना हुआ, वो वन नेशन, वन एलक्षन ही हुआ था सुरू के चार जो चुनाव हुए उसमें लोगसभा विधानसभा ये सारे चुनाव एक साथ हुए थे अब आज की रेट में हर साल चुनाव हो रहा है एक साल पारसत का चुनाव होता है अगले साल फिर प्रधान का चुनाव होता है अगले साल फिर विधान सभा का चुनाव होता है फिर अगले साल लोकसभा का चुनाव होता है तो एक तरीके से लगातार हर साल कोई इनको चुनाव आता रहता है और नतीजा क्या है इस्कूल कॉलेज के जो टीचर है उनकी डूटी लग जाती है चुनाओ में थानेदार, हवलदार, कांस्टेबल, कप्तान की डूटी लग जाती है चुनाओ में ADM, SDM, DM की डूटी लग जाती है चुनाओ में जितने भी government department हैं सब के C grade और D grade की implies की duty लग जाती है चुनाओं में तो समय भी बरबाद हो रहा है पैसा भी बरबाद हो रहा है बच्चों की पढ़ाई का नुकसान हो रहा है और जिसकी चुनाओं में duty हैं लगती है उसको अलग से कुछ पैसा भी देना पड़ता है तेक तरीके से अलग से burden भी आ रहा है इसके बावजूद one nation one election का कुछ political party यां विरोध कर रही है और विरोध क्यों कर रही है अपने फाइदे के लिए वन नेशन one nation से देश का भला होगा समाज का भला होगा विकास होगा शांती आएगी शमर्द्धी आएगी खुशЬ हाली आएगी लेकिन political party को नुकसान हो रहा है political party को इसले नुकसान हो रहा है कि जितनी बार चुना होता है उतनी बार ये political party चंदा वसूलती हैं एक बार पारसत की चुनाओं में होगा फिर चंदा वसूलेंगी व्यापारियों से अगले साल फिर प्रधान का चुनाओं होगा फिर व्यापारियों से चंदा वसूलेंगी विधान सभा का चुनाओं होगा फिर व्यापारियों से वसूलेंगी लोग सभ पॉलिटिकल पार्टियां अपने फाइदे के लिए इसका विरोथ कर रही है जब जब चुनाव आता है जाती का जहर घोलना सुरू होता है भाशा का जहर घोलना सुरू होता है जातिवाद भाशावाद छेतरवाद कटरवाद मजभी उनमाद तेजी के साथ इसका जहर घोला लास्ट के जो दो-तीन महीने, चार महीने चुनाओं पे चर्चा करेगी, बाकि 55-56 महीने बाकि विशियों पे चर्चा होगी, elegiction reform पे चर्चा होगी जुडिशाल रिफार्म पे चर्चा होगी और भी जो मुद्धे हुनफे चर्चा होती है बार-बार चुना होता रहता है तो सांसद विधायक अपना काम छोड़के पार्टी के काम में लगे रहते हैं काईदे से सांसद विधायक पब्लिक सर्वेंट है उनको वेतन भत्ता गाड़ी बंगला पब्लिक ड्यूटी के लिए मिलता है लेकिन वो पब्लिक ड्यूटी नहीं करते हैं वो पाठी की ड्यूटी करते हैं अब चूकर हर साल नए ओटर जोड़ना हर साल नए बूथों पे जाना हर साल चुनाओ प्रच ब्राजील, बुल्गारिया, कोलंबिया, साइप्रस, फिनलेंड, फ्रांस, जर्मनी, ग्रीस, यहां वन नेशन, वन एलक्षन होता है। इस्कूल की छुट्टी न करना पड़े, इस्कूल बंद न करना पड़े, बच्चों का नुक्सान न हो, गौवर्मेंट इंप्लाइज को भी ज्यादा नुक्सान न हो, महलाब किसी भी तरीके के लोगों को समस्या न हो, इसलिए 48 देशों में संडे को एलक्षन होता है, वन दिन चुना होगा, वो डेट भी डिकलेर हो जाती है, इतना बड़ी आ सिस्टम चलना है, छोटे-छोटे देशों में भी One Nation, One Election हो रहा है, बड़े-बड़े देशों में One Nation, One Election हो रहा है, कुछ लोग केता है भारत इतना बड़ा है, तो आपको बतानू, रूस भारत का हो जाती है जैसे एलक्सन में खतम हो जाता है उसके बाद पोस्ट पोल वाइलन सुरू हो जाता है यह भी रुकेगा और होगा भी तो पांच साल में एक बार होगा हर साल नहीं होगा जो यह काला धन हवाला का पूरा खेल चलता है यह भी रुकेगा और चलेगा भी तो पांच साल में एक बार चलेगा कम स्कूम हर साल नहीं चलेगा यह जो मुफ्त खोरी वाली योजनाय हैं यह मुफ्त खोरी भी पांच साल में एक बार आएगी हर साल नहीं आएगी यह जो दारू बाटी जाती है बाकी मीट का कारोबार बढ़ जाता है लक्सन के टाइम में यह जो बा समट करेंगी अगड़ाप पिश्ड़ा करेंगी ब्राहमण छत्री करेंगी या यादा और हरजन करेंगी ऐसे बांठती जाती हैं हर गायों में पोलिटीकल पारटिया दो तीन चार फारड़ कर देती आप पूरे गायों का इसे यह विइसदेले नतीजिदे तो लोग दुबारा जुड़ जाएंगे तो कमस्कम साधे पांस साधे चार साल तक लोग एक हो के रहेंगे लोगों का अपना जो रिस्ता है वो खराब नहीं होगा इसलिए मेरा यह मानना है वन नेशन वन एलेक्शन बहुत ज़रूरी है इसको करना चाहिए एलेक्शन कमिशन आफ इंडिया कई बार कह चुका है वन नेशन वन एलेक्शन होना चाहिए ला कमिशन आफ इंडिया कह चुका है वन नेशन वन एलेक्शन होना चाहिए पालियामेंट स्टेंडिंग कमेटी कह चुकी है वन नेशन वन एलेक्शन होना चाहिए और जब मैंने लेकिन इसके साथ और भी कुछ जरूरी है मिनिमम क्वालिफिकेशन भी अपसेट होनी चाहिए चुनाव लड़ने के लिए मैक्सिमम एज लिमिट भी कुछ चुनाव लडने के लिए सट होनी चाहिए जब एक आदमी अनपढ़ अनारी होमगार नहीं बन सकता तो फिर अनपढ़ हनारी होम मिनिश्टर कैसे बन सकता एक अनपढ़ हनारी अगर टीचर नहीं बन सकता तो शिक्षा मंत्री कैसे बन सकता एक अनपढ़ हनारी अगर कलरक नहीं बन सकता तो वुवित मंत्री कैसे बन सकता एक गुंड़ा बदमास अगर वकालत नहीं कर सकता जद नहीं सकता मढ़बह सकता तो कानूनमंतिर उसको क्यों मनना चाहिए इसलने मेरा मानना है जैसे टीचर्स के लिए आल एंडिया लेबल पregorman टेस्ट होता है वैसे हिट चुनाव लड़ने के लिए भी विधायक बनने के लिए भी स्टेल्ड़का लेबल का पढ़ेंगे लिखेंगे अगर पढ़े लिखे लोग सांसद विधायक बनेंगे पढ़े लिखे लोग मंत्री बनेंगे तो कमस्कम सम्मिधान को समझेंगे सम्मिधान में क्या लिखा है सम्मिधान क्या कहता है कानून में क्या लिखा है कानून में क्या क्या खामिया है वो लो लगना चाहिए इसलिए एक One nation one election code होना चाहिए.One nation one legislature code होना चाहिए, शांसत विधायक पारषण पद्धान की duty बगा दे निर्धारीत होनी चाहिए. कि पारषण को क्या-क्या काम करना है, सांत को क्या-क्या काम करना है, क्योंकि अभी लोगों को पता भी नहीं है. बहुत सारे ऐसे सांसद हैं जिनको मैं जानता हूँ जो पूरे पांच साल तक ना क्विश्चन आवर में क्विश्चन पूछते हैं ना जीरो आवर में क्विश्चन पूछते हैं ना कोई प्राइबेट मिंबर बिल पेस करते हैं यही हालत विधायकों की भी है तो कम सकम होनी चाहिए तब जाके वास्तों में लोगतंत्र मजबूत होगा नहीं तो यह जो गुलामी वाला कानून है जब तक ही चलता रहेगा तब तक भारत में वास्तों में सच्चा लोगतंत्र नहीं आएगा यहां भीड तंत्र तो रहेगा लेकिन लोगतंत्र स्थापित नहीं हो पाएगा